मित्रों नमस्कार। वैवाहिक विवाद के मामलों में अक्सर एक सवाल सामने आता रहता है कि क्या कॉल रिकार्डिंग को सबूत के तौर पर कोर्ट में इस्तेमाल किया जा सकता है या नहीं। यानी अगर पति पत्नी आपस में बातचीत कर रहे हैं और उस बातचीत से कोई आरोप साबित हो सकता है, तो ऐसी दशा में क्या उस बातचीत की कॉल रिकार्डिंग को कोर्ट में सबूत के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है? अगर इस्तेमाल किया जा सकता है तो कब और कैसे? इन्हीं सब सवालों के जवाब अभी हाल ही में दिनांक 16 जुलाई 2024 को माननीय गुजरात हाईकोर्ट ने एक फैसले में कहा है कि यदि पति और उसके परिवार के खिलाफ घरेलू हिंसा और क्रूरता के दावों को पुख्ता करने के लिए पत्नी ने पारिवारिक बातचीत को गुप्त रूप से रिकॉर्ड कर लिया है तो वह साक्ष्य के रूप में स्वीकार्य होगा। यानी अगर मामला पत्नी का है और वह पत्नी अपने पति और पति के घर वालों के खिलाफ क्रूरता और घरेलू हिंसा के आरोपों को साबित करने के लिए ऐसे किसी कॉल रिकॉर्डिंग को सबूत के तौर पर इस्तेमाल करना चाहती है तो वो कर सकती है। यानी कुल मिलाकर ऐसे कॉल रिकॉर्डिंग की प्रासंगिकता पर कोर्ट को विचार करना होगा और पीड़ित महिला को ऐसे कॉल रिकॉर्डिंग को इस्तेमाल करने की अनुमति दी जाएगी, क्योंकि एक महिला जो अपने ससुराल में रह रही है, जहां चारों ओर हर वक्त उस पर घरेलू हिंसा करने वालों की निगरानी बनी रहती है, ऐसे माहौल में उसके लिए यह क्रूरता व घरेलू हिंसा को साबित करना असंभव हो जाएगा। इसीलिए उसे ऐसे कॉल रिकॉर्डिंग को इस्तेमाल करने की अनुमति मिलनी ही चाहिए, भले ही ऐसी कॉल रिकॉर्डिंग चुपके से बिना बताए हुए ही क्यों ना की गई हो। इसे संविधान के अनुच्छेद 20(3) का उल्लंघन भी नहीं माना जाएगा। इस मामले में तथ्य ये था कि घरेलू हिंसा से पीड़ित एक महिला कॉल रिकॉर्डिंग की सीडी को फॉरेंसिक लैब से जांच करवाना चाह रही थी और इसके लिए उसने अपने पति को वॉइस सैंपल देने के लिए एडिशनल चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट को आवेदन किया था, जो खारिज हो गया। इसके बाद महिला ने सेशन कोर्ट में रिवीजन दाखिल किया और रिवीजन भी खारिज हो गया, तो उसने माननीय हाईकोर्ट में अपील दाखिल किया, जिस पर माननीय हाईकोर्ट ने यह महत्वपूर्ण निर्णय दिया है। तो अब इस निर्णय से ये बात स्पष्ट हो गई है कि यदि कोई महिला है जो घरेलू हिंसा से पीड़ित है तो वो पीड़ित महिला चाहे तो मोबाइल फोन के कॉल रिकॉर्डिंग को सबूत के तौर पर इस्तेमाल कर सकती है। इसके लिए ध्यान रखने वाली बात यह है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अनुसार हैश वैल्यू और धारा 65B का सर्टिफिकेट पेश कर प्रथम दृष्टया यह साबित करना होगा कि रिकॉर्ड की गई बातचीत में कुछ मिटाया नहीं गया है, डिलीट नहीं किया गया है या छेड़छाड़ नहीं की गई है।
साथ ही साथ यह भी जरूरी है कि बातचीत मुद्दे के लिए प्रासंगिक हो, आवाज पहचानी गई हो और टेप रिकॉर्ड की गई बातचीत की सटीकता कुछ भी मिटाने की संभावना को समाप्त करके साबित की गई हो। इस मामले में पत्नी के रूप में याचिकाकर्ता ने एक सीडी, एक ट्रांसक्रिप्ट और भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 65B के तहत एक सर्टिफिकेट प्रस्तुत किया था, जिसमें सीडी में मौजूद आवाजों की पहचान मौजूद थी। मित्रों, इस केस का टाइटल व अन्य विवरण आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। तो ये थी नवीनतम निर्णय की संक्षिप्त जानकारी। आगे भी ऐसी ही कानून की महत्वपूर्ण जानकारी के लिए इस YouTube channel को आज ही आप सब्सक्राइब कर लें और यदि इस वीडियो को Facebook या किसी अन्य चैनल पर आप देख रहे हैं तो हमें फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।